त्योहारों में खाना बहुत ही हैवी हो जाता है। त्योहारों के बाद कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करता है तो आज मैंने लाई का बहुत ही वेजिटेबल से भरा हुआ स्वादिष्ट सा चटपटा सा नाश्ता बना करके तैयार किया है। मैंने यहाँ पर एक पैकेट लाई लिए हैं। इसके कई नाम हैं। इसे कहीं कहीं मुरमुरा बोलते हैं कहीं कहीं फूला और कहीं कहीं लाई। मैंने यहाँ पर आधा पैकेट लाई को ले लिया है। जितनी क्वांटिटी में आप इस नाश्ता को बनाना चाहते हैं, उतना ही आप ले लें। यदि आपका लाई थोड़ा सॉफ्ट है तो आप कढ़ाई में डाल करके इसको अच्छे से कुरकुरा कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। आप ऐसे ही इसका नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा और इसको स्वादिष्ट बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा देसी घी डाल दूँगी। देसी घी से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप किसी ऑलिव ऑयल में भी इसको डाल करके इसको क्रिस्पी बना सकते हैं, लेकिन जब मेरा घी अच्छे से मेल्ट हो चुका था तो मैंने एक पिंच इसमें हींग डाल दी है। हींग का भी इसमें बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अब दोनों चीज़ों को मैं अच्छे से गर्म होने दूँगी और हींग को चटकने दूँगी। जब हींग मेरी अच्छे से चटक चुकी थी तो मैं इसमें जो लाई लिए थे सारी लाई को डाल दूँगी और गैस को कर दूँगी लो मीडियम। लो मीडियम गैस पर इनको अच्छे से लगातार चलाते हुए करारा होने तक इसी में डला रहने दूँगी और गैस को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है, नहीं तो जो आपकी लाई है जल जाएँगे और खाने में कड़वे लगने लगेंगे। इसी लिए इनको बिल्कुल धीमी गैस पर ज़्यादा से ज़्यादा आप एक दो मिनट डला रहने दें और तुरंत निकाल दें। बहुत ही क्रिस्पी आज के जो मेरी लाई है बन करके तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा आप नमक डाल दें, ऐसे ही आप इनको खा सकते हैं, क्योंकि मैंने इनको थोड़ा सा घी में डाल करके भून लिया है और मैंने यहाँ पर एक प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। सब्जियाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। जो आपको सब्ज़ी पसंद हो आप इसमें छोटे छोटे टुकड़ों में शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं और मटर को बॉईल करके भी डाल सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर टमाटर और प्याज और हरी मिर्च को डाला है। इतने में ही जो आपकी मुरमुरे का नाश्ता है बहुत ही tasty बन करके तैयार होगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको बनाने में पाँच मिनट लगेंगे। पाँच मिनट या दस मिनट में ही यह बहुत ही सारा बन करके तैयार होगा। और मैंने यहाँ पर हरी पत्ती डाल दी है। सर्दियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा वेजिटेबल आने लगते हैं तो आप इनको अच्छे से हेल्दी बना करके अपने बच्चों को खिला सकते हैं। और मैंने यहाँ पर दो चम्मच भर के चाट मसाला डाल दिया है। चाट मसाले की जगह पर आप यहाँ पर काला नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन चाट मसाले से इसमें बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। और मैंने यहाँ पर छोटी चम्मच से चार पाँच चम्मच टोमेटो केचप लिया है। टोमेटो केचप आप अपने इच्छा के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और ले लिया है मैंने थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस।
इन सारी चीज़ों को डाल करके मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आज का जो मेरा नाश्ता है बहुत ही चटपटा बनने वाला है। यदि आप इसमें भुनी हुई मूंगफली को डालना चाहते हैं तो भुनी हुई मूंगफली को भी डाल सकते हैं। आप इसमें बॉईल किया हुआ मटर भी डाल सकते हैं। मैंने पहले ही बताया है कि वेजिटेबल आप अपने इच्छा के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। अब मैं लगातार चलाते हुए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके से चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आप हाथों से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर बारीक वाले सेव ले लिए हैं। आप इसमें आलू भुजिया भी डाल सकते हैं। आपको जो नमकीन पसंद हो आप इसमें नमकीन भी मिक्स कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब वाला मेरा लाई का नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। इसे आप भेल भी बोल सकते हैं। आप अपने बच्चों को वेजिटेबल से भरी हुई भेल अपने घर पर बना करके खिला सकते हैं। इसको बना करके आप बहुत ज़्यादा देर तक ना रखें, नहीं तो वो लाई है बिल्कुल सॉफ्ट पड़ जाएंगे और खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तभी आप इसको बनाएं जब आपको खाना हो। और मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। देख पा रहे होंगे दोस्तों इसमें कितने अच्छे से कलर भी आ गया है। इस भेल को बनाने में मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सात आठ मिनट लगेंगे और यह भेल बहुत ही सारी बन करके तैयार होंगी। बहुत ही चटपटी भेल मेरी बन करके तैयार हुई है। आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं। कभी भी आपको हल्की फुल्की भूख लगी हो तो आप उसमें भी इसको खा सकते हैं। बहुत ही चटपटी वाली मेरी भेल बन करके तैयार हो चुकी है। देख पा रहे होंगे दोस्तों, मेरी भेल बन करके तैयार हो चुकी है। बच्चों को तो यह बहुत ही पसंद आती है। आप इस तरीके से आप अपने बच्चों को खिला सकते हैं। ऊपर से यदि थोड़ी बहुत टोमेटो केचप डालना हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो मैंने पहले ही खूब सारा टोमेटो केचप डाल करके तैयार कर लिया है। यदि आप और ज़्यादा तीखा खाना चाहते हैं तो आप ऊपर से हरी मिर्च या रेड चिली सॉस को भी डाल सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।